गुड मॉर्निंग एवरीवन बहुत बार आपका सवाल कि हमें कौन सा Face wash यूज़ करना चाहिए, कौन सा Face wash अच्छा रहेगा, आप कौन सा Face wash यूज़ करती हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि Face wash जो है ना, हमारी स्किन के लिए एक बहुत ही अहम रोल प्ले करता है। अगर आपका Face wash अच्छा नहीं होगा तो वो आपकी स्किन को डैमेज करता जाता है। मतलब कि आपकी स्किन में जो भी, चाहे से दाग धब्बे हैं, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, सेंसिटिव है, वो सब आपके Face wash पे भी डिपेंड करता है। हम बोलते हैं कि भाई skincare skincare, बस skincare पे ही फोकस रखते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है Face wash, उस पर हम ध्यान नहीं देते। वैसे तो मैंने आपको नेचुरली बताया ही था कि आ, किस तरह से आप नेचुरल चीज़ों से, जैसे बेसन, चावल का आटा, मुल्तानी मिट्टी, घर पे मौजूद चीज़ों से कैसे अपने चेहरे को धो सकते हैं। अब देखिए, ये भी थोड़ा सा झंझट वाली चीज़ होती है कि मॉर्निंग का टाइम एक ऐसा बिजी टाइम होता है कि जिस इस टाइम पे हम कोई भी झंझट जो है ना करना बिल्कुल पसंद ही नहीं करते। तो रेडीमेड जो चीज़ें होती है हमारे लिए सबसे बेस्ट हमें सॉल्यूशन लगता है। तो ऐसा ही रेडीमेड एक मैं आपको Face wash यहाँ पे बनाने वाली हूँ, टोटल नेचुरल चीज़ों के साथ, घर की चीज़ों के साथ। और ये जो Face wash है ये आपकी स्किन को डैमेज नहीं करेगा, हंड्रेड परसेंट बोल रही हूँ कि स्किन को डैमेज नहीं करेगा, उल्टा आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिट देगा। आपकी स्किन टाइट होना शुरू होगी, अगर आपके चेहरा जो है ना काला पड़ता जा रहा है तो आपका स्किन जो है ना, स्किन टोन फेयर होना शुरू होगा, दाग धब्बे फेस से फेड होते जाएँगे। ओवरऑल आपकी पूरी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। चलिए, किस तरह से हमने Face wash को तैयार करना है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आप इस Face wash को हफ्ते भर के लिए बना सकते हो, ज़्यादा दिन तक के लिए बना करके नहीं रखना, क्योंकि हम जब खुद से कोई भी चीज़ बनाते हैं ना, प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं करते, उस वजह से क्या हो जाता है कि चीज़ें कुछ ही दिनों में ख़राब होने के चांसेस हो जाते हैं। अब ख़राब चीज़ अपने चेहरे पे लगाओगे तो तभी तो नुकसान है ना, इसलिए ताज़ा बनाइए, ताज़ा लगाइए। तो हफ्ते भर के लिए आप इस तरीके की बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं और बाकी फिर दोबारा बना लीजिए। संडे को तो मतलब आप कर ही सकते हो ना ये काम, हफ्ते भर के लिए बना दिया और संडे को आप बना करके रख लीजिए। क्या करना है देखिए, सबसे पहले तो ये मेरे पास देख ही सकते हो आप, समझ ही गए होंगे कि ये वीट रूट का जूस है, चुकंदर का जूस है। अगर इन केस आपके पास अवेलेबल नहीं है और आप यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आपको अच्छा नहीं लगता है, कुछ भी रीज़न है, तो इसकी जगह पे आप ले सकते हैं चावल का पानी। चावल का पानी कैसे बनाना है, आपने क्या करना है कि चावल को भिगो देना है, दो दिन उसको भिगो करके रखिए। आपका जो चावल का पानी है थोड़ा खट्टी स्मेल उससे आने लगेगी, थोड़ी थोड़ी सी, बहुत ही थोड़ी, तो वो एक फर्मेंट हो जाएगा आपका जो पानी है और उसके रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं। फर्मेंटेड चीज़ें होती है ना, उसके रिजल्ट मतलब आपकी स्किन को लाइटनिंग के लिए, और चावल आपको पता ही होगा कि चावल स्किन लाइटनिंग के लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर चीज़ है। कोरियन लोगों की स्किन ना सबसे बेस्ट मानी जाती है तो वो लोग भरपूर इस्तेमाल करते हैं चावल का। तो आप, आपने क्या करना है कि चावल का या तो उस तरह से बना लेना, या तो फिर आप चावल को दो तीन चम्मच चावल लिए, उसको बॉईल किया अच्छी तरह से, और जो आपका पानी है उसको आप ले सकते हो। आप इसमें भी उसे मिक्स कर सकते हैं। गलती से मैंने दोनों चीज़ों को मिक्स करके ले आई और फिर अभी आपको दिखा रही हूँ। पर आपको पता ही है कि चुकंदर का जो कलर होता है वो इस तरीके का बिल्कुल रेड सा कलर होता है और इसमें आप जब कोई चीज़ मिक्स करोगे तो वो भी इसी कलर में आ जाएगी। और ये जो चीज़ है ना, आपको पता ही होगा कि चुकंदर न्यूट्रिशन भर भर के इसमें पाए जाते हैं और जिनको रहता है ना कि आपकी स्किन एकदम पिंकिश होनी चाहिए पहाड़ी लड़कियों की तरह, तो बिल्कुल जी ये आपकी स्किन को उसी तरह से पिंकिश बना देने वाला है। डेड स्किन आपकी चेहरे से हटा देने वाला है। और जो ये Face wash बन के रेडी होगा ना, ऐसा नहीं कि नेचुरल चीज़ें ही हैं, आपको वो वाला सेटिस्फेक्शन नहीं मिला कि जो आपके चेहरे पे झाग बन रहा था, जो केमिकल वाले दुकान से आप लेकर के आते हैं ना Face wash, तो बिल्कुल उसी तरह से तैयार करेंगे। टेंशन ना लीजिए आप, क्योंकि मुझे भी पता है कि बहुत बार ऐसा होता है, जब तक आपको माइंड से सेटिस्फेक्शन नहीं है ना तो आपको रिजल्ट भी दिखते नहीं है। तो ये सेटिस्फेक्शन हमने यहाँ से भी लेकर के आना है। बाकी चलिए, ये दोनों चीज़ों को मैंने मिक्स करा हुआ है, मैंने चावल को भिगो के रखा हुआ था और उसका पानी और ये जो चुकंदर है, चुकंदर का जूस, चुकंदर को क्या किया मैंने छोटे पीसेस में कट किया, मिक्सर जार में ब्लेंड किया और फिर अच्छे से उसको स्ट्रेन कर लिया। जो उसका ये पल्प सा रह गया उसको भी आप इस्तेमाल कीजिएगा, उसको भी फेंकना नहीं है बिल्कुल भी। और उसको आप खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे आप स्क्रब तैयार कर सकते हैं, थोड़ा सा उसमें चावल का आटा मिला करके, शहद मिला करके और इसी जूस से मिला करके आपका स्क्रब रेडी है, बहुत फ़ायदेमंद वाला। तो यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे आपको बना करके अच्छे से दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे ये इस तरीके से आपने ले लिया, जितने भी क्वांटिटी आप लेना चाहते हैं, जितना भी आप बनाना चाहते हैं, पूरी फैमिली ने यूज़ करना है तो आप उस हिसाब से बना सकते हो। क्वांटिटी अपने हिसाब से रखिए, मैं हर बार बोलती हूँ चीज़ों को खुद से एक्सपेरिमेंट कीजिए। जब तक आप सीखोगे नहीं चीज़ों को तब तक आपको पता नहीं चलता है कौन चीज़ कैसे सूट कर रही है, किस चीज़ से एलर्जी हो रही है, कौन सी चीज़ कैसे क्वांटिटी, हर चीज़ का आपको जब आप खुद से चीज़ों को बनाने लगते हैं तभी पता चलता है। तो वीडियो सिर्फ देखना नहीं है, आपको यूज़ करना है, बनाना है, मेरे साथ ही बना लीजिए। तो यहाँ पे बस ये आपने ले लिया जिस भी हिसाब से क्वांटिटी आप चाहते हैं। अब देखिए सेकंड जो इसमें चीज़ जाएगी, सबसे पहले तो मैं इसमें डाल रही हूँ ग्लिसरीन। सर्दियों का मौसम है, सर्दियों का मौसम ना भी हो तब भी ग्लिसरीन में होती है हीलिंग प्रॉपर्टीज। हीलिंग प्रॉपर्टीज होती है तो आपका स्किन अगर फटता रहता है उसको हील करने का काम करती है, और ना सिर्फ हील करने का ही काम करती है, आपकी जो स्किन के पोर्स होते हैं ना उनको मिनिमाइज करने का काम भी ग्लिसरीन करती है, स्किन को फेयर करने का काम करती है। बहुत सारे गुण होते हैं इसमें, बड़ी बड़ी कंपनीज को पता है इस इन गुणों का, वो इन छोटी छोटी चीज़ों का यूज़ करते हुए आपको महंगे महंगे प्रोडक्ट आपके लिए लॉन्च करती है, उनको हम ज़रूर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये सोच के कि ये तो भाई कीमत में बहुत ही छोटी सी कीमत में आपको मिल रही है तो पता नहीं असर देगी कि नहीं देगी। तो ये मेंटेलिटी जब तक हम चेंज नहीं करेंगे तब तक हमें रिजल्ट कैसे मिलेंगे।
तो ऐसा है। और देखिए अब कितना लेना है, यहाँ पे मैं ले रही हूँ लगभग एक चम्मच के करीब, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले लेंगे, ठीक है। इसको हम कर लेंगे मिक्स इसमें। और इसके साथ ही दूसरी तीसरी चीज़ जो ले रहे हैं वो लेनी है आपको गुलाब जल। गुलाब जल बहुत ही बढ़िया टोनर का, क्लिनजर का काम करता है और आपकी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। सबको पता है मतलब इसके बेनिफिट्स के बारे में। तो जल्दी से इसको भी हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। अपनी सहूलियत के हिसाब से आप इसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लगभग दो चम्मच के करीब गुलाब जल इसमें ऐड कर लिया। आपकी स्किन के पीएच लेवल को भी बैलेंस करके रखता है गुलाब जल। तो ये चीज़ आपने ले ली, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया। अब देखिए आपने इसमें और क्या ऐड करना है। आपने इसमें और देखिए आप इसमें टर्मरिक भी ऐड कर सकते हो। जिन लोगों को बहुत पिंपल्स रहते हैं, बहुत सारे Face wash आते हैं ना हल्दी और चंदन के साथ, तो इस तरीके से आप घर पे आप चंदन भी इसमें ऐड कर सकते हैं, आप इसमें हल्दी भी ऐड कर सकते हैं। आप अपनी स्किन की प्रॉब्लम्स के हिसाब से जो भी इसमें ऐड करना चाहें, चंदन का पेस्ट या खुद से अगर आपके पास खुद अगर उसको बनाते हो, भाई खुद की जो चीज़ें होती है ना, खुद से जब हम थोड़ी सी मेहनत करते हैं वो चीज़ प्योर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं लेनी होती है, लगभग वन फोर्थ टी स्पून के जितना हम हल्दी लेंगे। और हल्दी, कच्ची हल्दी अगर हो, कच्ची हल्दी मतलब कि जो घर की शुद्ध हल्दी हल्दी होती है वो वाली लेते हो, बहुत फ़ायदेमंद है। आधी क्या एक चम्मच भी ले लेना। बाकी अगर नहीं है आपके घर वाली वो हल्दी, तो कस्तूरी हल्दी, अम्बा हल्दी, ये भी प्योर होती है। और जो आपके किचन में खाने में हम इस्तेमाल करते हैं ना, उनमें मैक्सिमम फ़ूड कलर एडेड रहते हैं, तब भी मतलब इतना पीला पीला हो जाता है कलर सारा। इतनी सी ऐड करते हैं हम, सारी सब्ज़ी बिल्कुल पीली पीली हो जाती है। तो फ़ूड कलर वाली हमने ऐड नहीं करनी, उससे बेटर है कि हम स्किप कर दें, ठीक है। बाकी चंदन भी ऐड कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते जाइए। अब देखिए इसमें हमने क्या ऐड करना है, आपने इसमें ऐड करना है aloe vera gel. Aloe vera skin के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और साथ में जो आपका Face wash होता है ना, एक बढ़िया सी कंसिस्टेंसी में इस तरीके की, तो उस कंसिस्टेंसी में भी आपको ये दिखेगा। आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हो, आप एक चम्मच ऐड कीजिए, दो, जितना पतला आपको चाहिए, जितना घना आपको चाहिए, उस हिसाब से आप इसको भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसको भी मिक्स कर लेंगे हम लोग। और अब देखिए लास्ट में क्या करेंगे, हम इसमें ऐड करेंगे ये कॉफ़ी का स्क्रब है मेरे पास, आप कॉफ़ी भी ऐड कर सकते हैं। स्क्रब आपने देखा होगा बहुत ऐसे फेस वॉशेज आते हैं जो कि हमारे लिए फेस पे स्क्रब का भी काम करते हैं। हल्के हल्के छोटे छोटे से बीड्स की तरह उनमें दाने दाने से होते हैं, जो कि हमारे चेहरे पे जब हम रब करते हैं अपने स्किन पे उसे, तो आपके स्किन पे ब्लड फ्लो को इंक्रीज करते हैं, स्किन जो डेड स्किन है उसको हटाने का काम करते हैं। तो सेम वही काम ये चीज़ करने वाली है यहाँ पे।
अगर आपके पास ना हो इस तरीके का तो आप सिंपली कॉफ़ी ले लेना बस। मेरे पास था तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। इसमें भी कुछ नहीं होता, वॉलनट का पाउडर जैसा बनाया होता है वो होता है और मिक्स करके होती है कॉफ़ी, तो वो चीज़ होती है। बाकी इसको भी हमने ले लिया। अब देखिए इस Face wash से फिर हमें वो वाली चीज़ भी फील होगी। तो अगर आपको डेड स्किन बहुत ज़्यादा फटती रहती है, स्किन चेहरे पे जम जाती है, उसको हटाने के लिए बहुत काला पड़ गया है चेहरा, तो ये भी ऐड करके अच्छी तरह से चीज़ों को कर लिया मिक्स। अब देखिए अब फाइनल में अब जो चाहिए था ना आपको, वो झाग भी बनना चाहिए, सेटिस्फेक्शन जब तक माइंड को ना मिले, तो उसके लिए आप जो भी Face wash यूज़ करते थे, कोई भी है कंपनी में किसी का नाम नहीं लूंगी, हर कंपनी चाहे कोई कितना दावा कर ले कि हमारी चीज़ हंड्रेड परसेंट प्योर है, नेचुरल है, लेकिन वो नहीं होती। क्यों? जब डिब्बा बंद हो गई चीज़ तो उसमें प्रिजर्वेटिव केमिकल्स ऐड करेंगे तभी जा कर के वो इतने दिन तक प्रिजर्व होके रहेगी। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो हम खुद से बना रहे हैं तो उसमें हम नहीं ऐड करेंगे कोई केमिकल प्रिजर्वेटिव, तो वो आपकी ज़्यादा दिन तक नहीं चलने वाला है वो Face wash. तो ये फेस वॉशेस तभी ज़्यादा दिन तक चलते हैं। तो जो भी है अवेलेबल आपके पास उसमें से आपको यहाँ पे Face wash ले लेना है और इसमें मिक्स कर लेना है। अब इससे क्या होगा कि वो जो झाग है, जो आपको एक सेटिस्फेक्शन सा है ना आपके माइंड के लिए, तो वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसको आप अपने हिसाब से लेंगे जितना आपके मतलब इस Face wash में आपको चाहिए। तो इसको भी हमने बिल्कुल ऐसे धीरे धीरे से मिला लेना है, मिल जाएगा इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है। फिर इसको मिक्स करने के बाद वापस से आप इस तरीके की बॉटल में, कोई पंप वाली बॉटल में, इससे आपको क्या है कि यूज़ करने में इजी हो जाता है, बस आराम से निकाला और लगाया, ठीक है। तो ये आप अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से इसको स्टोर कर सकते हैं और फिर आप डेली बस आपका यूज़ करने के लिए Face wash जो है रेडी है। उसी से आप अपना Face wash कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये देखिए कुछ इस तरीके का ये बन के रेडी होता है, पिंकिश पिंकिश ग्लो देगा। आप अच्छी तरह से इससे मसाज कीजिए और फिर अपने चेहरे को धो लीजिए, ठीक है। तो आपको वो झाग सा भी दिख रहा है ना, तो वो भी दिखेगा और साथ में आपकी जो ये चीज़ें, नेचुरल चीज़ें, ऑर्गेनिक चीज़ें हमने यहाँ पे ऐड की, तो ये आपकी स्किन के लिए फ़ायदेमंद भी होती हैं। I hope video आपको अच्छे लग रहे हों। अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।